तो दोस्तों, आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं 2022 में आई मूवी Jaya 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 Hey को। इसकी आईएमडीबी रेटिंग है 7.8 आउट ऑफ 10, जो कि मूवी के हिसाब से सही है। आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए सीधा फिल्म की कहानी सुनाता हूं, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है। तो मूवी की शुरुआत में हम Jaya नाम की एक बच्ची को देखते हैं, जिसे उसके पिताजी उसे अपनी गोदी में खिला रहे होते हैं और कहते हैं कि जैसे नेहरू जी ने इंदिरा को पाला था वैसे मैं भी इसे पालूंगा। इस बात पर सामने बैठे मामा जी कहते हैं कि फिर तो इस गांव को भी एक इंदिरा गांधी मिल जाएगी। हम देखते हैं कि बड़े धूमधाम से Jaya का कान छेदन किया जा रहा होता है, जहाँ पर सारा गाँव आया हुआ था। Jaya अब थोड़ी बड़ी हो जाती है और पेड़ पर चढ़ के खेल रही होती है कि तभी उसके मामा जी आते हैं और उसे पेड़ से नीचे उतार देते हैं ताकि कहीं उसे चोट ना लग जाए। एक दिन Jaya का भाई जयन खिलौने से खेल रहा होता है कि तभी उसके पिताजी उसे खिलौना छीनकर Jaya को खेलने के लिए दे देते हैं। फिर एक किस्सा हमें ये भी देखने को मिलता है कि पिताजी जयन को मार रहे होते हैं क्योंकि उसने अपनी किताब फाड़ दी थी। तभी जयन कहता है कि Jaya की भी तो किताब फटी हुई है, तो उसे क्यों नहीं मार रहे। तभी पीछे से माँ की आवाज आती है कि तुम और वो एक हो क्या। इन सभी दृश्यों को देखने पर यह समझ आता है कि जैसे घर में Jaya को जयन से ज्यादा महत्व दिया जाता है और उसे बड़े लाड प्यार से रखा जाता है। अब Jaya और बड़ी हो जाती है और अपने स्कूल में अपनी सहेली से इन्हीं सब चीजों के बारे में बात कर रही होती है कि उसके माता पिता का बर्ताव थोड़ा अलग है। तो उसकी सहेली उसे समझाती है कि ये सब तो हर घर में होता है। तभी हमें वो सीन दिखाया जाता है जब Jaya पिताजी के गोद में थी और वो उसे इंदिरा गांधी की तरह पालने की बात कर रहे थे। तभी मामा जी वही सेम चीज कहते हैं, लेकिन साथ में एक और बात कहते हैं कि अपनी बिटिया के बाल लंबे रखना वरना शादी नहीं होगी। अब ये बात पिताजी के दिमाग में बैठ जाती है, तो इसीलिए अब उसका और अच्छे से ख्याल रखने लगते हैं। और मामा ने उसे पेड़ से इसलिए नहीं उतारा था कि उसे चोट लग जाएगी, बल्कि इसलिए उतारा था ताकि गांव में सब उसे आवारा लड़की न समझने लगे, नहीं तो उसकी शादी नहीं हो पाएगी। पिताजी ने अपने बेटे का खिलौना उससे छीन कर Jaya को इसलिए दिया था क्योंकि Jaya ने एक गुड़िया लाने को कहा था, पर वो उसे गुड़िया दिलाने के बजाय उसके भाई का ही खिलौना पकड़ा देते हैं जो कि उसे चाहिए ही नहीं था। किताब फटने पर पिताजी जयन को इसलिए मार रहे थे क्योंकि उसके किताब से Jaya पढ़ सकती थी, लेकिन Jaya के किताब से पढ़ने वाला और कोई था नहीं, तो इसीलिए माँ ने कहा था कि तुम और वो एक थोड़ी हो। इन सभी बातों से अब जाकर ये बात समझ आती है कि Jaya को कोई लाड प्यार से नहीं रखा जा रहा था, बल्कि उसकी तो घर में चलती ही नहीं थी। उसकी पसंद क्या नापसंद क्या सब घर वाले ही देखते थे। यहाँ तक कि उसका नाम भी उसके भाई से मिलता जुलता रखा गया था और माता पिता का ज्यादा ध्यान अपने बेटे जयन पर ही रहता था। एक दिन Jaya माँ से पूछती है कि क्या वो ट्यूशन पढ़ने के लिए जा सकती है क्या, तो उसकी माँ कहती है कि अभी सारा पैसा तो तुम्हारे भाई की पढ़ाई पर ही लग गया है, तो अभी इस चीज का सोचो भी मत और जाकर बर्तन धुलो।
स्कूल की तरफ से ऊटी घूमने का ट्रिप जा रहा था, तो Jaya ट्रिप जाने के लिए घर में पूछती है, तो वहाँ घूमने को रखा ही क्या है, बस ठंड ही तो होती है, कहकर माता पिता जाने को मना कर देते हैं। अब Jaya बारहवीं कक्षा अच्छे नंबरों से पास हो गई थी और उसे आगे चलकर बीएससी एंथ्रोपोलॉजी करनी थी। और कमाल की बात यह कि उसके अच्छे नंबरों की वजह से उसको अपने मन पसंदीदा कॉलेज में एडमिशन भी मिल रहा था। तो अब इस विषय पर घर में चर्चा चल रही होती है कि Jaya को भेजा जाए या ना भेजा जाए, लेकिन कॉलेज तो दूर है, पर अपने बलबूते एडमिशन मिल रहा है तो भेजना ही चाहिए। घर वालों ने उसे भेजने का 80% इरादा बना लिया था और Jaya जो कमरे से सारी बातें सुन रही थी उसके चेहरे पर खुशी के मारे खिलखिलाहट भी आने लगी थी। लेकिन तभी वहाँ उसके मामा आ जाते हैं जो कि हमेशा उल्टी बात करके बात खराब करना ही जानते थे। और सबसे ज्यादा दिक्कत वाली बात ये थी कि Jaya के माता पिता उनकी बात सुनते भी थे। तो मामा जी कहते हैं कि घर में जब पैसे नहीं हैं तो उसे बाहर भेजकर पढ़ाने का क्या मतलब, उसमें भी तो पैसे लगेंगे और आगे चलकर उसकी शादी भी तो करानी है, तो सब देख के ही चलना होगा। ऐसी बातें सुनकर माता पिता धीरे धीरे उनकी बातों में आने लग जाते हैं कि तभी Jaya बीच में आकर कहती है कि वो उसी कॉलेज में पढ़कर वही कोर्स करना चाहती है। जब बड़े बात कर रहे हो तो बीच में बच्चे नहीं बोलते, ऐसा कहकर पिताजी उसे चुप करा देते हैं। मामा जी की दखल अंदाजी से ये फैसला होता है कि जो घर के पास में कॉलेज है वहीं पर एडमिशन करा दिया जाए, जिससे कि वो टाइम पर घर भी आ जाया करेगी और पैसा भी कम लगेगा। Jaya की इच्छा तो बिल्कुल भी नहीं थी उस कॉलेज में पढ़ने की, पर उसकी इच्छा मानी भी कहाँ जा रही थी, तो कम से कम पढ़ने मिल रहा है यही सोचकर वो उस कॉलेज में चली जाती है। क्लास में एक हिंदी टीचर पढ़ाया करते थे जिनकी सोच काफी ज्यादा ही अच्छी थी। उनका मानना था कि महिलाओं को शिक्षा मिलनी चाहिए ताकि वो नौकरी कर सकें, न कि बैठ के झाड़ू पोछा करें। वो क्लास में भी लड़कियों को सिखाते थे कि महिलाओं को अपना अधिकार मांगना आना चाहिए, मतलब कि वो एकदम फुल फेमिनिस्ट टाइप के आदमी थे जो कि महिलाओं के सशक्तिकरण की बात करते थे। तो धीरे धीरे वो Jaya के मन को भाने लग जाते हैं। टीचर को भी आभास हो जाता है कि Jaya उन्हें अलग ही निगाहों से देखती है, तो वो उसे कहीं अकेले में ले जाकर पूछ ही लेते हैं कि क्या वो उसे पसंद करती है। Jaya उनके विचारों को सुन सुनकर उन पर लट्टू हो चुकी थी, तो वो हाँ कहकर इस रिश्ते की शुरुआत कर डालती है। अब दोनों लोग मिलना जुलना शुरू करते हैं तो टीचर उससे कई तरह के सवाल और रोक टोक करना शुरू कर देता है, जैसे कि उसका फोन क्यों बिजी था, उससे बिना पूछे व्हाट्सएप की डीपी क्यों चेंज की, लड़कों से कम बात किया करो, कपड़े ऐसे मत पहनो, और ऐसे ही कई तरह की रोक टोक करने लगा था। तो अब जाकर Jaya को एहसास होता है कि उसके अच्छे विचार बस उसकी बातों में ही थे, क्योंकि असल जिंदगी में तो वो अपने विचारों से बिल्कुल विपरीत था। और हद तो तब हो जाती है जब एक दिन वो उसके गाल पर जोरदार थप्पड़ जड़ देता है। अब ये बात Jaya के घर में पता चल जाती है तो बहुत बड़ा हंगामा खड़ा हो जाता है। और तब मामा जी कहते हैं कि इससे पहले कि ये बात गांव में फैल जाए इसकी शादी करा दो। किसी को इस बात की परवाह नहीं थी कि उसने उसको थप्पड़ मार दिया, वो भी बिना बात के, बल्कि पिताजी उस पर ही गुस्सा किए जा रहे थे। और अब यही फैसला होता है कि उसकी जल्दी से जल्दी शादी करा दी जाए, जिसका मतलब कि अब उसकी पढ़ाई बंद और आगे अगर पढ़ाई करनी हो तो ससुराल वाले कराएंगे।
अब हम देखते हैं कि घर में राजेश नाम का लड़का और उसकी माँ और उसकी बहन राजी और उसका कजन भाई अनी राजेश के लिए Jaya को देखने आए होते हैं। राजेश पेशे के तौर पर पोल्ट्री फार्म चलाता था, यानी कि मुर्गी का पालन पोषण करके उन्हें बेचना, और उसके पिताजी दुबई में रहते थे तो उसके घर में उसकी ही चलती थी और वो अपने भाई अनी से ही सारी सलाह लेता था। राजेश और Jaya को दो मिनट के लिए आपस में बात करने को कहा जाता है तो राजेश कुछ ढंग की बात करने के बजाय मुर्गी पालन की बातचीत करने लग जाता है, क्योंकि शायद उसके अलावा उसे कुछ आता ही नहीं था। घर वालों की बातचीत के बाद उन दोनों की शादी तय हो जाती है और जल्दी जल्दी सारी रस्में निभाते हुए शादी संपन्न भी हो जाती है और Jaya की विदाई का समय आ जाता है। Jaya देख रही होती है कि उसके जाने पर सभी लोग रो रहे हैं और अपना दुख जता रहे हैं, खासकर कि मामा जी। तो उसके मन में यही चल रहा था कि जब उसके जाने का इतना ही दुख है तो उसकी जबरदस्ती शादी ही क्यों कराई, और जब करा दी तो इतना नाटक क्यों। Jaya जब राजेश के घर पहुंचती है तो देखती है कि वहां के खिड़की और टेबल के कांच चिटके हुए हैं और कुर्सियां भी किसी तरह जोड़ी गई हैं, तो उसे समझ नहीं आता कि सभी चीजें इतनी टूटी फूटी क्यों हैं। अब अगले दिन Jaya घर के किचन में पहली बार कदम रखती है चाय बनाने के लिए, तो वो नोटिस करती है कि माँ एक तरह की डिश बना रही है जो अक्सर एक खास त्योहार पे बनती थी। तो माँ बताती है कि हर रोज यही बनता है क्योंकि राजेश को यही खाना पसंद है। Jaya कपड़े धोने जाती है तो पाती है कि वॉशिंग मशीन अपने आखिरी चरम पे है, यानी कि बस किसी तरह चल रही है। उसे घर में एक पुरानी सिलाई मशीन दिखती है तो यूट्यूब पर वीडियोस देखकर वो उसे चलाने लायक बना देती है। तो माँ उसे टॉन्ट मारते हुए कहती है कि उसे खराब मत कर देना। अब एक दिन राजेश Jaya को अपने साथ किसी काम के लिए लेके गया होता है, लेकिन उससे पहले वो कुछ काम के लिए अपने ऑफिस जाता है, जहां उसे एक बूढ़ा आदमी मिलता है जो कि उससे कई बार मिल चुका था बिजनेस के सिलसिले में। बात यहाँ ये थी कि राजेश पूरे शहर में सबसे सस्ते में मुर्गी बेचता था, जिस वजह से उस बूढ़े आदमी का मुर्गी पालन का काम नहीं चल पा रहा था। तो वो चाहता था कि राजेश उसके बिजनेस को चलाए और जो मुनाफा हो उसमें से थोड़ा बहुत उसे दे दे, लेकिन राजेश का बिजनेस काफी अच्छा चलने के कारण उस बात का घमंड उसके सर चढ़ चुका था, इसीलिए वो बूढ़े आदमी की बात माने बिना उसे वहां से जाने को कह देता है। Jaya यूट्यूब की मदद से मुश्किल से मुश्किल काम आसानी से सीख लेती थी और वो यूट्यूब से ही नए नए खाने के पकवान भी बनाना सीख लेती है और राजेश को खिलाती है। पर राजेश को तो बस वही खाना चाहिए था जो वो रोज खाता था, तो वो उसके खाने को पसंद नहीं करता। राजेश ने वादा किया था कि वो शादी के बाद Jaya को पढ़ाई करने देगा, तो Jaya उससे इस बारे में पूछती है, पर वो कोई भी जवाब नहीं देता, बल्कि उसके सवाल से नाखुश होकर टीवी का रिमोट तोड़ देता है, क्योंकि उसे टीवी की आवाज से परेशानी हो रही थी। दिक्कत उसे टीवी की आवाज से नहीं थी, दिक्कत थी कि Jaya पढ़ने का पूछ रही थी, तो उसका टीवी रिमोट का तोड़ना मतलब ना था। माँ वहीं पर बैठी हुई थी जो कि सीरियल देख रही थी, तो वो मुस्कुरा कर कहती हैं कि मेरे बेटे को टीवी सीरियल नहीं पसंद, इसीलिए थोड़ा गुस्सा गया, वरना ऐसे तो बहुत भोला लड़का है।
एक दिन जया यूट्यूब से एक नया पकवान बनाना सीखकर राजेश के सामने रखती है तो राजेश गुस्से में वो पकवान फेंक देता है और कहता है कि ये सब मुझे नहीं पसंद। माँ के बताने पर उसे पता चलता है कि जया ने बड़ी मेहनत से बनाया था, तो वो उसे सॉरी कहने लगता है। जया को राजेश का ये रवैया पसंद नहीं आता तो वो भी गुस्से में कहती है कि बनाया चाहे जिसने भी हो, लेकिन ऐसे खाने का अनादर नहीं करना चाहिए। ये बात सुनकर राजेश तुरंत उसे एक जोर का थप्पड़ जड़ देता है और कहता है कि जब मैंने अपनी गलती की माफी मांग ली तो क्यों बोल रही हो, और मुझसे बात करने से पहले तमीज सीख लो कि मुझसे बात कैसे करनी है। राजेश की बहन राजी बीच में बोलने की कोशिश करती है, पर राजेश उसे भी उल्टा सीधा कहकर चुप करा देता है। उस वक्त माँ भी वहीं खड़ी थी, पर पूरे घर में सन्नाटा था और राजेश की इस गलत हरकत पे बोलने वाला कोई नहीं था। हम देखते हैं कि जया उदास बैठी होती है कि तभी राजेश उसके पास आता है और कहता है कि अचानक गुस्से में मार दिया था, उसके लिए सॉरी। जिस तरह उसने माफी मांगी थी ऐसा लग रहा था जैसे वो कोई एहसान कर रहा हो और उसे अपनी गलती का बिल्कुल भी एहसास नहीं था। राजेश उसे मूवी दिखाने ले जाता है और फिर रेस्टोरेंट में खाना खिलाने भी ले जाता है और वहाँ उससे पूछता है कि वो क्या खाएगी। जया अपनी पसंद बताती है तो राजेश उसकी पसंद को किनारे करके अपनी ही पसंद का खाना मंगा लेता है। कुल मिलाकर राजेश बस फॉर्मेलिटी कर रहा था उसे मनाने की, बाकी जया के मन में क्या चल रहा था और वो उस वक्त क्या फील कर रही थी उसे उससे कोई मतलब नहीं था। राजेश उससे वादा करता है कि ये आखिरी बार था और अब आगे चलकर वो कभी भी उस पर हाथ नहीं उठाएगा। लेकिन अगले ही पल हम देखते हैं कि घड़ी टूट जाने की वजह से राजेश फिर से जया को थप्पड़ मार देता है और तब भी माँ और बहन कुछ नहीं कहती। राजेश फिर वैसे ही उसे मूवी दिखाने ले जाता है, उसके बाद खाना खिलाने भी ले जाता है और अब ये सिलसिला हमेशा का हो गया था। राजेश जिसने दोबारा हाथ न उठाने का वादा किया था वो अब दूसरे तीसरे दिन किसी भी बात पर जया को थप्पड़ मार देता था और सेम वैसे ही मूवी दिखाता और फिर खाना खिलाता। ना ही मूवी जया के पसंद की होती और ना ही खाना जया के पसंद का होता, वो बस एक रूटीन बन चुका था। जया रोते हुए अपनी ये समस्या माँ से साझा करती है तो माँ कहती है कि हम औरतों को थोड़ा बहुत एडजस्ट तो करना ही पड़ता है, बाकी और कोई बुराई तो नहीं है उसमें, बस थप्पड़ ही तो मारा है, वो भी पब्लिक में थोड़ी मारा है, अपना ख्याल रखो सब सही हो जाएगा। माँ की बात सुनकर जया चीजों को सहना शुरू कर देती है और बेमतलब की बातों पर थप्पड़ खाने की आदत डालने लग जाती है। लेकिन एक दिन हद तो तब हो गई जब राजेश ने उसे थप्पड़ सिर्फ इसलिए मार दिया क्योंकि जो जीन्स उसे पहननी थी वो जया ने धुल दी थी। तो अब ये ज्यादा हो गया था तो जया अपना सारा दुख अपने पिता को बताती है, पर पिताजी भी वही सेम चीज कहते हैं कि यही जिंदगी है, आगे सब ठीक हो जाएगा। जया के अपने सगे ही पराये जैसा बर्ताव करने लगे थे और सब ऐसी सलाह दे रहे थे जिसकी उम्मीद शायद कभी जया ने की भी नहीं थी। और जो थोड़ी बहुत उम्मीद थी कि माता पिता या भाई उसकी मदद करेंगे वह पूरी तरह खत्म हो जाती है और अब उसके पास रोने और उस दुख दर्द को सहने के अलावा और कोई चारा नहीं बचता। राजेश की माँ बताती हैं कि अब वो पहले की तरह गुस्सा नहीं करता और घर तो वही संभालता है, इसलिए हम कुछ कह भी नहीं सकते।
राजी बताती है कि अपने ससुराल वालों से परेशान होकर वो भी बोरिया बिस्तर बांधकर चली आई, लेकिन क्या फायदा हुआ, कुछ नहीं, वो मुझे वापस लेने तक नहीं आए और आज ये हालत है। तो तुम भी अगर घर छोड़कर जाओगी तो सारी गलती तुम्हारी ही मानी जाएगी। Jaya की अब यही जिंदगी हो गई थी, अपने पति के आगे पीछे लगे रहना, उसकी सारी बातें मानना और हर वक्त उसकी डांट खाते रहना या उसकी मार सहना। और अब उसे कहीं से भी उम्मीद की किरण नहीं दिख रही थी कि कोई आकर ये सब चीजें होने से रोकेगा। अब एक दिन Jaya ईयरफोन लगाकर मोबाइल पर कुछ देख रही होती है कि तभी राजेश आ जाता है और उस पर गुस्साने लग जाता है, ये कहकर कि हर वक्त बस मोबाइल ही चलाती रहती हो और कुछ काम नहीं करती। राजेश उससे उसका मोबाइल छीनने की कोशिश करता है, पर Jaya ने मोबाइल इतनी मजबूत पकड़ बनाकर पकड़ा हुआ था कि राजेश पूरी ताकत लगा दे रहा था तो भी उससे मोबाइल नहीं ले पा रहा था। तो वो अब हमेशा की तरह उसे थप्पड़ मारने के लिए अपना हाथ उठाता है, पर इस बार जो होता है वो ना राजेश ने सोचा था और ना ही आपने सोचा होगा कि कभी ऐसा कुछ हो जाएगा। Jaya उसके हाथ को पकड़ते हुए उसके पेट पर एक जबरदस्त लात मारती है, जिससे कि राजेश सीधा टेबल के बीच में जा घुसता है। ये नजारा देखकर राजेश भी हैरान हो जाता है कि अचानक से ये हुआ क्या। अब यहाँ हमें दिखाया जाता है कि जब हर किसी ने उसे ये सब सहने की सलाह दे दी थी और कोई भी उसकी मदद करने वाला नहीं था, तो Jaya ने ठान लिया कि वो खुद ही एक उम्मीद की किरण बनेगी जो खुद को राजेश के अत्याचारों से बचाएगी। और फिर उसने यूट्यूब की मदद से कुंफू कराटे सीखना शुरू कर दिया। वो बाथरूम में अभ्यास करने लगी और किसी के न होने पर पेड़ पर तकिया बांधकर किक मारने का अभ्यास शुरू कर दिया। देखते ही देखते धीरे धीरे उसके हाथ पैर लोहे की तरह मजबूत होने लगे और वो कुंफू कराटे में एकदम माहिर हो गई। और आज उसने राजेश के थप्पड़ वाले हाथ को रोकते हुए उसके पेट पर लात मारकर अपनी इस कड़ी मेहनत की आजमाइश भी कर ली थी। लात इतने तगड़े तरीके से पड़ी थी कि राजेश की धोती खुल गई थी। तभी Jaya आराम से खाना लेकर आती है और खाने के लिए पूछती है, तो राजेश भूख नहीं है कहकर भीगी बिल्ली की तरह अपनी लुंगी संभालते हुए लंगड़ा लंगड़ा के वहां से चुपचाप चला जाता है। उसका पेट इतना तेज दर्द हो रहा था कि वो दवा लेने के लिए मेडिकल स्टोर जाता है, पर वो सही से अपने दर्द की वजह बता नहीं पाता, जिस वजह से उसे दवाई भी नहीं मिल पाती। फिर वो मुर्गी पालन में काम करने वाले वर्कर्स को अपनी समस्या बताता है, ये कहकर कि उसने अपनी बीवी को लात मार दी है तो अब क्या करे। उनकी बातों से समझ आता है कि जब राजेश ने Jaya को थप्पड़ मारा था तो उसको मनाने के लिए उसने उनसे ही सलाह ली थी और तब इन्होंने बताया था कि उसे मूवी दिखाने ले जाओ या बाहर खाना खिलाओ। पर आज उनके पास भी कोई जवाब नहीं था, क्योंकि बीवी के पेट पर लात मारना मतलब कुछ भी अनहोनी हो सकती है। Jaya ने घर में किसी को नहीं बताया था कि घर में आज उल्टा ही हुआ है और न ही राजेश किसी को बताने वाला था कि वो अपनी बीवी से मार खाया, वरना जो सबके सामने अपना रौब झाड़ते रहता था वो कम हो जाता।
राजेश नोटिस करता है कि घर के दीवारों पर पैर के निशान बने हुए हैं और पेड़ पर तकिया बंधी हुई है, तो उसे अब धीरे धीरे समझ आने लग जाता है कि Jaya ने कराटे सीख लिया है। अब राजेश अपना एक पुराना बक्सा खोलता है जिसमें कि थोड़े बहुत मेडल और एक ब्लैक बेल्ट रखी हुई थी, जिससे कि हमें समझ आता है कि जब वो छोटा था तब उसने कराटे सीखा था और अब Jaya से मुकाबला करने के लिए फिर से वो समय आ गया था कि वो दोबारा सीखे। Jaya की तरह वो भी यूट्यूब से कराटे सीखने लग जाता है और धीरे धीरे खुद को तैयार करने लगता है Jaya से टक्कर लेने के लिए, क्योंकि उसके मन में बैठ चुका था कि आखिर उसने मुझे लात मारी कैसे। Jaya को चाहिए था कि उसका पति उसे बस मारे नहीं और उसको इज्जत दे, इसीलिए उसने ऐसा कदम उठाया था। बाकी वो नॉर्मल रहकर अपने पति को अच्छे से खाना खिलाती और ख्याल रखती थी, लेकिन राजेश ने अब भी सबक नहीं सीखा था, तो वो अपने नाजुक अंगों को बचाने के लिए एडी पहनकर Jaya को गुस्से से पुकारने लग जाता है, लेकिन उससे पहले मोबाइल में रिकॉर्डिंग चालू करके रख देता है ताकि उसे सबूत मिल जाए और फिर उसे दोबारा से लात मारने के लिए उकसाने लग जाता है। Jaya कहती है कि अगर तुम हाथ उठाओगे तो मैं भी हाथ उठाऊंगी, तो इस चक्कर में राजेश उसे थप्पड़ मार देता है और फिर उसका पलट जवाब देते हुए Jaya भी उसे एक जोरदार थप्पड़ जड़ देती है। फिर उनके बीच शुरू हो जाता है एक महामुकाबला और दोनों लोग अपनी अपनी लड़ाई की टेक्निक्स दिखाते हुए एक दूसरे पर हमला करना शुरू कर देते हैं। राजेश ने बदला लेने के लिए कराटे सीखा था, लेकिन Jaya ने अपने बचाव के लिए कराटे सीखा था, तो वो राजेश पर भारी पड़ रही होती है और उसे गिरा गिरा के मारती है। Jaya राजेश के ऊपर लात घूंसों की बरसात करते हुए वो उसे बुरी तरह से घायल कर देती है और उसकी इतनी भी हालत नहीं रह जाती कि उसके सामने खड़ा हो पाए और इस तरह से इस मुकाबले में Jaya की जीत होती है। पर माँ और बहन Jaya को राजेश को धूल चटाते हुए देख लेते हैं तो मामला गड़बड़ा जाता है। अब घर में Jaya के पूरे परिवार को बुलाया जाता है और राजेश की माँ सभी से शिकायत कर रही होती है कि मैंने अपने बेटे की शादी इस लड़की से इसलिए नहीं करवाई थी कि वो उसे मारे पीटे। Jaya की फैमिली कहती है कि राजेश भी तो बिना मतलब के उसे मारते रहता है, तो इस पर माँ Jaya के पिताजी से कहती हैं कि आप भी तो अपनी पत्नी को मारते ही होंगे, तो अगर वो भी पलट के जवाब दे दे तो कैसा लगेगा। मर्दों को तो गुस्सा आ ही जाता है, तो इसका मतलब ये नहीं कि औरत भी वैसे ही बन जाए, फिर तो घर चल ही नहीं पाएगा। मेरा बेटा बहुत भोला है इसलिए बर्दाश्त कर लिया, और कोई पति होता तो इतना सब नहीं सहता। अनी Jaya के पास जाकर कहता है कि जब एक परिवार में रहा जाता है तो थोड़ा एडजस्ट तो करना ही पड़ता है, इस तरह मारपीट करने से थोड़ी कुछ होगा, अगर बात फैल गई तो नाक कट जाएगी। Jaya कहती है कि जब मेरी पिटाई होती रही तब परिवार की नाक नहीं कटी क्या? अनी कहता है कि राजेश ने कभी गुस्से में एक बार मार दिया होगा तो उसमें इतना बड़ा हंगामा खड़ा करने की क्या जरूरत थी। Jaya कहती है कि उसने मुझे छह महीने में पूरे 21 बार थप्पड़ मारा, तो 10 साल में 420 बार थप्पड़ खाऊंगी और 40 सालों में 1680 बार थप्पड़ खाऊंगी, तो क्या मैं इतनी बार मार खाने का इंतजार करती रहूं? ये सुनने के बाद किसी के पास बोलने को कुछ नहीं रह जाता। तो अब अनी राजेश को एक कोने में ले जाता है और कहता है कि अभी उससे माफी मांग लो और बात खत्म करो, नहीं तो अगर ये बात फैल गई तो तुम्हारी ही बेइज्जती होगी कि तुम अपनी बीवी से मार खा गए, फिर बाद में तुम उसे गर्भवती बना देना।
जैसे ही वो माँ बनेगी तो उसकी देखभाल में तीन चार साल गुजर जाएंगे और जब लगे कि वो फिर से फुदक रही है तो एक और बार गर्भवती कर देना और वो फिर से शांत हो जाएगी। इस तरह से उसकी पढ़ाई और नौकरी करने का भूत भी खत्म हो जाएगा और उसकी पूरी जिंदगी तुम्हारी और बच्चों की देखभाल करने में गुजर जाएगी और तभी तुम एक मर्द बन पाओगे। राजेश उसकी सारी बातों को समझ जाता है और अनी के विचार के हिसाब से मर्द बनने के लिए वो जया से माफी मांग लेता है और जया भी उससे माफी मांग लेती है और ये मामला यहीं रफा दफा हो जाता है। अब राजेश जया के सामने अपने आप को भोला, मासूम और केयरिंग नेचर का दिखाते हुए उससे प्यार से बातें करने लग जाता है, जैसे कि उसका हृदय परिवर्तन हो गया हो। पर उसके इस नाटक का प्लान तो कुछ और ही था। राजेश अब उन पकवानों को भी खाना शुरू कर देता है जो जया प्यार से उसके लिए बनाती थी, लेकिन वो गुस्से में फेंक दिया करता था। अब अनी उसे सलाह देता है कि तुम उसके साथ थोड़ा रोमांटिक होना शुरू करो तो तभी बच्चा होने वाली प्रक्रिया आरंभ होगी। तो तुम जाओ उसके लिए कोई प्यारा सा गाना गाओ जिसमें कि उसका नाम हो। राजेश सोचता है कि आखिर किस गाने में जया का नाम होगा, तो काफी सोचने के बाद उसे गाना मिल ही जाता है और जया के सामने गाना शुरू करता है, Jaya हे Jaya हे Jaya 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 हे। ये सुनकर जया को समझ ही नहीं आता कि आखिर राजेश करना क्या चाहता है और वो उसे भाव दिए बिना वहां से निकल जाती है। अब राजेश जया को उसके मायके ले जाता है, जो कि सबसे बड़ा पैंतरा होता है बीवी को खुश करने का। तो जया अपने माता पिता से मिलकर बहुत खुश होती है। राजेश उसकी कुछ ज्यादा ही देखभाल कर रहा था, इतना कि वो चिकन का लेग पीस जया को खाने के लिए दे देता है, जो कि अक्सर लोग किसी और को देना पसंद नहीं करते। जया के भाई जयन को भी एहसास हो जाता है कि जीजा जी कुछ ज्यादा ही केयरिंग बन रहे हैं, तो वो जया को होशियार रहने को कह देता है। अब राजेश मस्त सेंट वेंट लगाकर अपने रूम में लेट जाता है, इस उम्मीद में कि आज तो संभोग की प्रक्रिया हो जाएगी। लेकिन तभी वो देखता है कि जया पैड लेने आई है, जिसका मतलब कि उसके पीरियड्स चल रहे हैं। तो अब ये जानकर जया को मायके लाकर उसे खुश करना और फिर उसके साथ संभोग करने का उसका सारा प्लान खराब हो जाता है। फिर कुछ दिन बीतने के बाद राजेश मीठी मीठी चिकनी चुपड़ी बातें करके फिर से कोशिश करता है जया को अपने करीब लाने की, लेकिन तभी उसे खिड़की के बाहर एक सांप दिखाई पड़ जाता है, तो डर के मारे वो कमरे के बाहर आ जाता है। माँ सोचती है कि उनका भोला बेटा डर गया है, तो वो उसे अपने साथ सोने के लिए कहती हैं, लेकिन राजेश उनके साथ नहीं जाता, पर राजी जया को अपने साथ लेके चली जाती है। फिर आधी रात बीतने पर जया वापस आ जाती है, क्योंकि राजेश की तरफ से इतना प्यार देखकर वो पिघल गई थी और फिर उनके बीच वो हो ही जाता है जो राजेश इतने दिनों से चाह रहा था। कुछ दिन बीतने के बाद राजेश जया को अस्पताल ले जाता है, क्योंकि उसके अंदर गर्भवती होने के लक्षण दिख रहे थे। तभी राजेश के पास अनी का एक वॉइस नोट आता है, जिसमें कि वो प्लान कामयाब होने की बात कर रहा था, जिसे जया सुन लेती है। तो उसके दिमाग में शक पैदा हो जाता है कि ये किस प्लान की बात हो रही है।
Jaya उससे प्लान के बारे में पूछने की कोशिश करती है, पर राजेश कुछ भी बहाना बनाकर निकल जा रहा था। लेकिन रात में जब वो घर वापस आता है तो Jaya चट्टान की तरह उसके सामने खड़ी हो जाती है और गुस्से से पूछती है कि आखिर वो दोनों किस प्लान की बात कर रहे हैं। तब राजेश भी गुस्से में बता देता है कि तुम्हें गर्भवती बनाने का एक प्लान था जो हम दोनों ने मिलकर बनाया, ताकि तुम अपनी सारी जिंदगी बच्चे और घर परिवार संभालते हुए बिता दो। तुम्हें लगा कि मैं डर गया, तुमने सोचा कि मैं चुप बैठा रहूंगा, पर अब मैंने तेरी जिंदगी खत्म कर दी। अब तुम मेरे ही टुकड़ों पर पलकर मेरे ही बच्चों की देखभाल करती रहोगी और अब ना पढ़ाई कर पाओगी और ना ही नौकरी। ये सब सुनकर Jaya एकदम सुन्न पड़ जाती है कि एक इंसान अपने अहंकार को संतुष्ट करने के लिए इतनी बड़ी साजिश कैसे कर सकता है, और इस सदमे के मारे वो तुरंत ही बेहोश होकर अपने पेट के बल जमीन पर गिर जाती है। अब हम देखते हैं कि Jaya अस्पताल में भर्ती है और यहाँ हमें पता चलता है कि जो बच्चा होने वाला था वो पेट पर चोट लगने की वजह से कोख में ही मारा गया। तो सभी लोग मिसकैरेज होने का दोष Jaya को ही दे रहे होते हैं और राजेश की माँ ताने पर ताने मारे जा रही होती हैं कि मेरे बेटे को जो इसने मारा था उसी की सजा मिली है। Jaya की माँ Jaya को सांत्वना देने के बजाय वो भी उसे ही डांटने लग जाती हैं और कहती हैं कि जो तुमने आज तक कहा हमने वो सब कुछ किया, तुम्हारे पिता ने तुम्हारी हर इच्छा पूरी की, तुम्हें जहाँ तक पढ़ना था वहाँ तक पढ़ाया, तुमने जिस लड़के को पसंद किया उसी लड़के से शादी कराई, और राजेश में आखिर कमी क्या है, इतने अच्छे से ख्याल रखता है तुम्हारा, हमने तुम्हारे लिए क्या नहीं किया और तुम हो कि बस लड़ाई झगड़ा करती रहती हो। राजेश की माँ, उसकी सगी माँ, सगे पिता सभी एक साथ मिलकर उसे सुनाए जा रहे थे और ऐसा जता रहे थे कि उन्होंने तो सब अच्छा अच्छा किया, लेकिन Jaya को ही हर चीज में बुराई दिखती है, वही है जो सब कुछ खराब कर रही है। तो Jaya ये फैसला लेती है कि वो अब राजेश के साथ नहीं रहेगी। इस बात पर पिताजी कहते हैं कि अगर तुम्हें वहाँ नहीं रहना तो मेरे घर में भी तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं है। Jaya वहाँ से जाने लगती है कि तभी राजेश उससे कहता है कि तुम समान अधिकार की बात करती हो तो इस अस्पताल का आधा बिल तुम्हें देना होगा। Jaya के पास उस वक्त तो पैसे नहीं थे, तो बाद में पैसे देने का कहकर वहाँ से रोते हुए चली जाती है। Jaya के पास उसका भाई जयन आता है और समझाने की कोशिश करता है कि वो घर चले, पर जिस तरह पिताजी ने कहा था उसके बाद वो घर तो नहीं जा सकती थी। जयन उसे एक पीजी ले जाता है और उसका वहीं पर रहने का इंतजाम कर देता है। इस समय उसका भाई ही इकलौता इंसान था जो उसकी मदद करने के लिए उसके साथ खड़ा था, क्योंकि उसे एहसास हो गया था कि उसकी बहन के साथ गलत हो रहा है। Jaya अपने भाई के साथ नौकरी की तलाश करने लग जाती है, पर उसकी तो अभी पढ़ाई भी ठीक से पूरी नहीं हुई थी, जिस वजह से उसे नौकरी नहीं मिल पा रही थी। अब एक दिन Jaya से मिलने उसकी माँ आती हैं और कहती हैं कि तुम अब यहाँ नहीं रहोगी, तुम मेरे साथ घर चलो।
यहाँ Jaya को पता चलता है कि उसकी माँ उसे अपने घर नहीं बल्कि राजेश के घर ले जाने के लिए आई हैं। तो Jaya वहाँ जाने से मना कर देती है तो वो फिर से माँ के सामने विलन बन जाती है और माँ गुस्सा के वहाँ से चली जाती है। हर किसी के लिए Jaya बुरी बन चुकी थी और अब उसके पास कुछ करने को था भी नहीं कि अपने पैरों पर खड़ी हो सके। तो उसके पैर अब बिल्डिंग की छत की ओर चलना शुरू कर देते हैं और छत की बाउंड्री पर जाकर रुक जाते हैं। Jaya को शायद अपनी आगे की जिंदगी अंधेरे में दिखाई दे रही थी, इसलिए वो अपनी जिंदगी खत्म करके चारों ओर सफेद रोशनी कर देना चाहती थी। तो वो अपने कदम आगे बढ़ाना शुरू करती है। लेकिन तभी सीन यहाँ से कट हो जाने के बाद हम देखते हैं कि राजेश ने जो Jaya से मार खाई थी उसका वीडियो वायरल हो गया है। दरअसल Jaya ने राजेश को उस जगह पर पटक दिया था जहां उसने वीडियो रिकॉर्ड होने के लिए मोबाइल रखा था। तो राजेश ने मोबाइल बनने के लिए दुकान में दिया तो दुकान वाले ने वो वीडियो ही लीक कर दी। तो अब हर मोबाइल पर राजेश की अपनी बीवी से मार खाने वाली वीडियो पहुंच गई थी और सारे लोग राजेश के मजे ले रहे थे। वो वीडियो हर जगह वायरल होने पे सोशल मीडिया पे टाइम पास करने वाली जनता उस वीडियो को लेकर अपने अपने विचार देने लग जाती है और एक बहुत बड़ा मुद्दा खड़ा हो जाता है कि पति को ऐसे मारना सही है या नहीं और क्या वजह थी कि पत्नी ने पति को ऐसे धो दिया। वीडियो वायरल होने के बाद बेइज्जती के मारे राजेश घर में ही छुपकर बैठ जाता है और काम पर भी जाना बंद कर देता है। इसी बीच वो बूढ़ा आदमी जो राजेश को अपना मुर्गी पालन वाला बिजनेस बेच रहा था, वो मुर्गियों को राजेश से भी सस्ते दाम में बेचने लग जाता है, जिस वजह से उसका काम तेजी से चलना शुरू हो जाता है। अनी राजेश को समझाता है कि अब तुम्हें Jaya को तलाक दे देना चाहिए, तभी उसकी अकल ठिकाने आएगी। राजेश को लगता है कि शायद उसका वीडियो वायरल हुआ, इस वजह से उसका बिजनेस ठप पड़ रहा है और बूढ़े आदमी का बिजनेस आगे बढ़ रहा है। तो उसके यहाँ काम करने वाले लोग प्लान बनाते हैं कि वो अगले दिन उस बूढ़े आदमी को मार पीट के सबक सिखाएंगे और उसका काम बंद कर देंगे। अब हम देखते हैं कि Jaya जिंदा होती है, यानी कि जो कदम वो उठाने वाली थी उसने वो कदम नहीं उठाया और देखने पे ऐसा लगता है जैसे उसे अब कोई परेशानी नहीं है, बल्कि सब सही हो गया है। अब राजेश और Jaya के तलाक की सुनवाई का समय आ जाता है। तो जज साहिबा ये फैसला सुनाती हैं कि पहले तुम दोनों आपस में समझौता कर लो कि साथ रहना है या नहीं, फिर उसके बाद ही ये केस आगे बढ़ेगा। तो इस पर Jaya कहती है कि उसे राजेश के साथ नहीं रहना, क्योंकि तलाक लेने का फैसला सिर्फ उनका है, मेरा नहीं, और वो कभी भी मुझसे पूछकर कोई फैसला लेते भी नहीं है। अब इस बात पर राजेश और Jaya में बहसबाजी शुरू हो जाती है और खूब देर तक ये बहस चलती है, जिसमें कि महिलाओं को लेकर जो राजेश की सोच थी वो पूरी तरह से निकलकर बाहर आ जाती है। इससे पहले कि जज साहिबा कोई फैसला सुनाए, Jaya राजेश से पाँच मिनट बात करने का समय मांगती है। उनकी बातों से ऐसा लग रहा था जैसे थोड़ी बहुत नोकझोंक होने के बाद उनके बीच सब सही हो जाएगा और तलाक नहीं होगा, पर होता तो कुछ और ही है। Jaya तलाक के पेपर्स देखते हुए उससे पूछती है कि आजकल तुम्हारा बिजनेस कैसा चल रहा है और तुम मुर्गियों को कितने में बेच रहे हो।
राजेश दबी आवाज में जवाब देता है कि 125 रुपए में। Jaya तलाक के पेपर्स पे साइन करते हुए कहती है कि मैं तो 115 रुपए में बेच रही हूँ, और इतना कहकर वो तलाक के पेपर्स उसे पकड़ा के मुस्कुराते हुए वहां से चली जाती है। अब यहाँ पर हमें पता चलता है कि जब बूढ़ा आदमी राजेश से अपने बिजनेस के बारे में बात कर रहा था तब Jaya ने उसकी सारी बातें सुन ली थी, और जब Jaya खुद को मारने वाली थी तभी उसके दिमाग में आइडिया आता है कि भले ही उसे कोई काम नहीं मिल रहा, लेकिन जिसका पहले से ही बिजनेस है वो उस बिजनेस के दम पर लोन तो ले ही सकती है। Jaya मरने का प्लान कैंसिल करके बूढ़े आदमी के पास पहुंच जाती है और उससे डील करके उसके बिजनेस में पार्टनर बन जाती है। हम देखते हैं कि राजेश के चेले बूढ़े आदमी को मारने आए होते हैं, पर उन्हें क्या ही पता था कि उनका सामना किससे होने वाला है। Jaya एक बार फिर से अपने कुंफू कराटे का जलवा दिखाते हुए उन सभी को धूल चटा देती है। अब Jaya को जीने की एक नई उम्मीद मिल गई थी और वो अपने पैरों पर भी खड़ी हो गई थी और उसे किसी के पैर पकड़ के गिड़गिड़ाने की जरूरत नहीं थी। और इस हैप्पी एंडिंग के साथ मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, इस फिल्म का मैसेज बिल्कुल हिमालय के पानी की तरह साफ है और एकदम सरल तरीके से ऑडियंस को बताने की कोशिश की गई है कि अगर आपके ऊपर घरेलू हिंसा की जा रही है तो आपको अपने लिए खुद ही खड़ा होना होगा और खुद ही मुकाबला करना होगा। अपने रिश्ते को बचाने के लिए एक दो गलती तो माफ की जा सकती है जो वाकई में गलती हो, लेकिन जब वही गलती बार बार होने लगे तो वो गलती नहीं बल्कि एक आदत बन जाती है सामने वाले की वही गलती बार बार दोहराने की और आपकी बार बार सहने की। तो इससे पहले कि आदत लत में बदले, उस आदत को खत्म करना ही जरूरी होता है, क्योंकि किसी भी चीज की लत अच्छी नहीं होती। इस फिल्म की शुरुआत भी उन्हीं फिल्मों की तरह होती है जिसमें घरेलू हिंसा की कहानी बताई जाती है, लेकिन जब फिल्म आगे बढ़ती है तो एक अलग ही मोड़ ले लेती है और थोड़ा सा कॉमेडी और ह्यूमर का तड़का लगाते हुए कहानी बोरिंग होने से बच जाती है। अगर पूरी फिल्म में यही दिखाते कि Jaya पर अत्याचार हो रहा है और पूरा टाइम रोना धोना दिखता तो शायद ये एक एवरेज मूवी बनके रह जाती, पर जिस तरह से कहानी में ट्विस्ट डाला गया वो फिल्म को आखिर तक देखने के लिए हमें रोक लेता है। ऐसी कहानियों में मेन उद्देश्य यही रहता है कि महिलाओं को बस सम्मान चाहिए और कुछ नहीं। मैं उन महिलाओं की बात बिल्कुल नहीं कर रहा जो खड़े होकर सुसु करने का अधिकार मांगकर खुद को लड़कों के बराबर फील करती हैं और ये जताना चाहती हैं कि वो मर्दों से कम नहीं। मैं उन महिलाओं की बात कर रहा हूँ जो बस इतना चाहती हैं कि उन्हें अच्छी पढ़ाई करने का मौका मिले, फिर उसके बाद नौकरी करने का भी मौका मिले और अपने सपने भी पूरे कर पाएं। और उन महिलाओं में से एक Jaya भी थी। हर इंसान का जो बेसिक अधिकार है वही Jaya को नहीं मिल रहा था, तो उसी अधिकार को पाने के लिए वो अपनी आवाज उठाती थी। तो सभी को ये लगता था कि उसे तो लड़कों की बराबरी करनी है, उसे शायद किसी से बराबरी नहीं करनी थी और ना ही उसे ये दिखाना था कि वो बहुत बड़ी फेमिनिस्ट है। उसे तो बस इतना ही चाहिए था कि वो भी बाकी लोगों की तरह आगे बढ़ सके और परिवार की तरफ से उसे भी उतना ही सपोर्ट मिले जितना उसके भाई को मिलता है।
वो बस अपने माता पिता से वो प्यार चाहती थी जो उसके भाई को मिलता था, पर वो उसे मिला नहीं। दरअसल यहाँ पर परिवार के हर सदस्य की सोच एकदम पुरानी टाइप की दिखाई गई है कि लड़का है तो उसी को पढ़ाना लिखाना है क्योंकि वही बुढ़ापे का सहारा बनेगा, और लड़की है तो उसको इतना पढ़ाना है कि बस पढ़ने लिखने आ जाए और फिर उसकी शादी कर देनी है, फिर उसके बाद अपनी जिम्मेदारी खत्म। फिर उसके बाद जब Jaya अपने ससुराल जाती है तो उस फैमिली की सोच भी पुरानी टाइप की ही थी कि जो भी फैसला होगा घर का मर्द ही करेगा और घर का मर्द कमाता है, इसलिए वो चाहे मारे पीटे चिल्लाए कुछ भी करे, सब उसका ही हक है। तो कुल मिलाकर पूरे तरीके से बैकवर्ड सोच वाली फैमिली को दिखाया गया है। और भले ही इसमें गांव के परिवार की कहानी दिखाई गई है, पर शहरों में भी ऐसे कई पढ़े लिखे गंवार होते हैं जिनकी लड़कियों को लेकर सोच काफी खराब होती है। तो यहाँ ये मायने नहीं रखता कि कहानी गांव की है या शहर की। गांव में भी आपको ऐसे कई परिवार दिख जाएंगे जो बेटियों को खूब पढ़ाते लिखाते हैं और बाहर नौकरी करने के लिए भेजते हैं, और शहरों में भी आपको ऐसे परिवार मिल ही जाएंगे। पर अंगूर के गुच्छे में थोड़े बहुत खराब अंगूर तो होते ही हैं। मेरे आसपास ऐसी कई लड़कियां हैं जिनके घर वाले इतना प्रतिबंध लगाकर रखते हैं कि वो कहीं जाने ही नहीं पाती। तो जो दोनों फैमिली इस फिल्म में दिखाई गई है वो रियल में भी होती है, इस बात से मैं इनकार नहीं कर सकता। कई लोग कहेंगे कि हर घर में ऐसा नहीं होता और आज के जमाने में तो ये सब चीजें नहीं होती, पर अफसोस के साथ मुझे कहना पड़ रहा है कि भले ये हर घर की कहानी नहीं है, पर कई घरों की कहानी यही है। इस पर मैं ज्यादा नहीं बोलूंगा क्योंकि जो भी ये वीडियो देख रहा है और जिसकी कहानी Jaya से मिलती जुलती है वही कमेंट करके आपको बताएगा कि ये कहानी सच्ची भी होती है और कई लोग ऐसी चीजों से गुजर रहे होंगे। तो मैं आप लोगों से कहना चाहता हूँ कि आप लोग कमेंट करके उन लोगों को अपना दर्द बताएं जो ये सोचते हैं कि अब ये सब चीजें नहीं होती, तो उनकी भी आंखें खुलें कि हर किसी की कहानी एक जैसी नहीं होती। जिन लोगों की फैमिली की सोच अच्छी है और जो भी लड़कियां अच्छे स्कूल में पढ़ रही हैं या जॉब कर रही हैं और उनके माता पिता उनको सपोर्ट करते हैं हर कदम पर, उनको बहुत खुशी होनी चाहिए कि उन्हें अच्छे माता पिता मिले और उस आजादी को वेस्ट करने के बजाय काम में लाना चाहिए, क्योंकि हर किसी को वो आजादी नहीं मिलती। इस मूवी के जब मैं रिव्यूज पढ़ रहा था तो ये देखने मिला कि काफी लोगों ने ये लिखा कि एक हिंदू फैमिली की ऐसी कहानी दिखाकर हिंदू धर्म को टारगेट किया जा रहा है और दिखाया जा रहा है कि इस धर्म में ऐसा होता है। कुछ समय पहले डार्लिंग्स मूवी आई थी जिसमें कि एक मुस्लिम फैमिली को दिखाया गया था और सेम यही टॉपिक था कि उसका पति अपनी पत्नी को मारता पीटता है। अभी जल्द ही मैंने चुप मूवी एक्सप्लेन की और उसमें एक क्रिश्चियन फैमिली को दिखाया गया जिसमें कि पति अपने पत्नी और बच्चे को मारता पीटता है। तो यहाँ धर्म की बात ही नहीं है, बात यह है कि हर धर्म में ऐसे लोग मौजूद हैं जो महिलाओं को अपनी जागीर समझ लेते हैं और अपने गुस्से या नाकामयाबी की भड़ास उन पर उतारना शुरू कर देते हैं।
डार्लिंग्स देखकर मुस्लिम लोग परेशान हुए होंगे कि उनके धर्म को गलत दिखाया जा रहा है, और इस मूवी को देखकर हिंदू परेशान हुए कि उनके धर्म को गलत दिखाया जा रहा है, पर असल में जिसके साथ गलत हो रहा है उसकी तो कोई सुन ही नहीं रहा। मुझे लगता है कि जो लोग राजेश या डार्लिंग्स के हमजा जैसे हैं वही लोग धर्म को ढाल बनाकर फिल्म को बुरा कहने लगते हैं, क्योंकि शायद वो अपनी सच्चाई सामने देखकर सोच में पड़ जाते हैं कि अरे ये तो मेरी ही पोल खोली जा रही है। थप्पड़ मूवी को जब एक्सप्लेन किया था तब कई लोगों के कमेंट आए कि एक थप्पड़ के लिए इतना करने की क्या जरूरत थी। तो अब इस फिल्म में तो Jaya 21 थप्पड़ खाकर भी चुप रही। तो अब बताइए कि क्या आप 21 थप्पड़ खाने के बाद भी आगे थप्पड़ खाने को तैयार रहेंगे या कुछ बोलेंगे? कई लोग ये भी कहेंगे कि महिलाओं पर तो बहुत सी फिल्में बनती हैं, पर कभी ये नहीं दिखाया जाता कि महिलाओं के लिए जो कानून बना है वो उसका कितना गलत इस्तेमाल करती हैं, जिससे कि कई पुरुषों की जिंदगी बर्बाद हो जाती है। अफसोस कि अभी तक मुझे ऐसी किसी फिल्म का पता नहीं चला जिसमें कि पुरुष का दर्द दिखाया गया हो, और शायद ऐसी फिल्म बनेगी भी नहीं, क्योंकि जब किसी मर्द के साथ अत्याचार होता है तो किसी को यकीन ही नहीं होता और न ही कोई उसे सीरियस लेता है। उम्मीद करते हैं कि किसी फिल्म मेकर का ध्यान इस टॉपिक पर जाएगा और एक अच्छी फिल्म बनाए जिससे कि लोगों को समझ आए कि महिलाएं भी कुछ कम दुष्ट नहीं होती। इस मूवी का बजट है पाँच से छह करोड़ और इसने कमाए बयालीस करोड़, मतलब कि अपने बजट से काफी ज्यादा। जितना इस फिल्म का बजट है उतना तो बॉलीवुड में एक्टर्स फीस भी नहीं लेते। और यही सबसे अच्छी बात लगती है कि साउथ इंडस्ट्री कम बजट में भी एक अच्छी कहानी से भरपूर बढ़िया फिल्म निकाल के दे देती है, जो कि ऑडियंस को पसंद भी आती है। तो ये चीज बॉलीवुड फिल्म मेकर्स को समझना चाहिए। इस फिल्म में जितने भी कलाकार मौजूद हैं उन सभी ने बहुत अच्छा काम किया है और सबकी एक्टिंग एकदम बढ़िया देखने को मिलती है। इस मूवी को आप पूरे परिवार के साथ बैठकर देख सकते हैं और अगर आप किसी और को सुनाना चाहते हैं जिसका सुनना जरूरी है तो चुपचाप मोबाइल में चालू करके छोड़ दीजिए। बाकी वीडियो के अंत में जितने भी पुरुष हैं उनसे मैं यही कहूंगा कि महिलाओं को खुश रखना थोड़ा मुश्किल भी है और थोड़ा आसान भी। उनकी बातों में थोड़ा बहुत हाँ में हाँ मिला दो, दो चार तारीफ कर दो, उनकी बातें सुन लो, प्यार से दो पल बिता लो, कभी कभार बजट के हिसाब से गिफ्ट दे दो। बस ऐसे ही छोटी छोटी चीजें आपके रिश्ते को और आपके जीवन में रहने वाले सुकून को जिंदा रखेंगी। अगर लड़की आपसे सच में प्यार करती है और आपके साथ रहना चाहती है तो वो खुद ही आपको समझते हुए इन छोटी छोटी खुशियों में भी खुश रहेगी। अगर आप राजेश जैसा बर्ताव करते हैं तो जरा संभल के रहिएगा, क्योंकि कहीं अगर माथा सटक गया तो उसे Jaya जैसे अवतार लेने में देरी नहीं लगेगी। और राजेश का तो फिर भी पेट दर्द किया था, पर लात अगर थोड़ा नीचे पड़ गई तो जिंदगी बर्बाद भी हो सकती है। तो सावधान रहें, सतर्क रहें और प्यार के फूल खिलाते रहें, वो भी प्यार से।
तो ये था explanation Jaya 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 Hey movie का। आपको मूवी और मेरा एक्सप्लेन करना कैसा लगा ये कमेंट करके जरूर बताइएगा। और ऐसे ही आने वाली वीडियोस देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें, जिससे कि आपको नई वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम या फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करें, आपके लाइक और कमेंट से मुझे और भी वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा, बाय बाय और नमस्ते।